वेल्कम बाग टुजागो लहॉर ब्रेक के बाद हाजर हो चुके हैं जुनाव आज हमारे पास जो टॉपिक है वह बहुत इंट्रस्टिंग भी है आपके बहुत काम का भी है हम बहुत सारी जगों पर अपने विदि देखते हैं कि हम पॉजिटिव थेंकिंग से बहुत दूर होते ज़ले दाए हैं हमने किस तरह से पॉजिटिव वाइब्स देनी भी है और भी लेनी भी हैं दोनों को वेलकुम करेंगे, वेलकुम तो कैसे आप लो, थांक्यू सोगाविंग, मौधियू साब आपकी जाने बाएं, हम पॉजिटिव थिंकिंग की बात करते हैं, तो बेसिकली यह है क्या, पॉजिटिव थिंकिंग जो सबसे इंपोर्टेंट है, यह हमारी सोसाइटी के गेली और इंसान की जो अपनी सोच लाने की सोच है उसमें बह democracy नाने की सोच है उसके मताबर के पॉजिटिव थिंकिंग, यह है क्या हम कि जब भी को सूसाइटी में एक्ट कर रहे हैं, यह सुसाइटी से जो अस पैक्टेशन थे है, जा हमारी जो डेली सूसाइटी में और जैसे मैं एक्जेम्पान के तोर पर बात कर सकता हूं कि हमारे ढिली रुटीन में traffic issues सबसे पहले होते हैं कि हम जब घर से निकलते ह। में traffic issues आते हैं और traffic issue आने की reason हलें कि इस जी भोसरी āखाडिया है इक signal के ऊपर तो हम इसको negative भी सोच सकते हैं और positive भी सोच सकते हैं पॉजिटिव इस तरह सोच सकते हैं कि हमारी सोसाइटी में प्रोस्पेरिटी आगी है, यह बड़ा हेल्दी साइन है, हर बंदे के पास गाड़ी है, और अब मैं यहां ट्राफिक में स्टक हो गया हूँ, तो मैं थोड़ा सा कोई एक सौंग सुन लेता हूँ, मैं कोई थिंकि आप माशरे में बेहतरी और डिसेंसी लाने के लिए आपका पॉजिटिव हमसेल्फ होना जरूरी है, अपने आप से बात करने के लिए भी आपका पॉजिटिव होना और यह जो पॉजिटिव होना है आपको बहुत सरी बमारियों से बचा देता है, स्ट्रेस से बचा देता और आप जो दूसरे पार्ट है उसके साथ भी आप एक अच्छा रिलेशन डिवेलप कर सकते हैं। रखर सम्या, नॉर्मली हम यह जो पॉजिटिव तिंखिंग की बात केहते हैं। हम कहते हैं कि अच्छा पॉजिटिव राकोरो पॉजिटिव राकोरों। पहले यह सोचें कि आप खुद पॉजिटिव हैं। दूसरे को कहना कि नहीं वो पॉजिटिव नहीं हैं वो नेकिटिव नहीं हैं। जस्ट अपने सेल्फ अनालिसिस करें। बिइं पॉजिटिव बाइव यूसल्फ इस सो वरी इंपोर्टन और वो कैसे होना हैं। कि सारी दुनिया में थिंकिंग प्रॉसस जो है सोच है। सोच के ओपर बहुत से थिंकिंग टूल्स की आपको ट्रेइनिंग दी जाती है। कि आपने किसे सोचने हैं। हमारे मुल्क में ऐसा नहीं होता। हम बैठे हैं अगर दस लोग बैठे हैं। हम फ़राण एट्रेक्ट रोजएगे जो नेगटेव बात है। वह नेगटेव बात मांड में सोचते जाएंगे। क्या सोचना इतना इंपॉर्टेंट है पहले तो यह आप से दिसकस करें। सोचना इतना इंपॉर्टेंट नहीं। प्लीज लोगों से मेरी यही डिसकेशन है, कि जैसे अंधेरा और सूरज है, नेगिटिव और पॉजिटिव हम उस तरह ही लेंगे, अपनी सोच को पॉजिटिव करें, पॉजिटिव यह इस तरह से आप कर सकते हैं, अपनी सोच को बदल लें, जैसे ही नेगिटिव थॉट आ होगा आप depressed हो जाएंगे stressed out हो जाएंगे आपके सोचने की ताकत खतम हो जाएगी and when when you end up in this आप negativity ही पहलाते हैं पर आगे you know being in our मौश्रे में positive लोग ही बहुत कम है exactly positive लोगों के साथ बैठें लेकिन उनको identify करना आपने है अगर आपको दस में से कोई एक भी मुश्किल सा पॉजिटर निल जाना यह भी बहुत बड़ी नेमत और अनपॉचनेटली दुनिया में बहुत जाएं दुखी लोग भी बहुत जाएं तो मेरी इस वकट थोड़े से ताइम पर यही रिक्वेस्ट एके प्लीज चोटी चोटी बातों पर दुखी नहीं हो ना अब ही हम दुखी होने के बात करें आप मोहमाद भी आपकी जाने भी आओंगे आप तो कि मोटिवरेस्टन स्पीकर भी हैं सम्टेम्स हम किसी को पने साथ को अपना दुख शेर कर रहा हूं तो आगे से फे दस सुना तो आप फॉरन सचुप कर वेट आते हैं कि अचाहा इसको अपनी पॉजिटिव बात क्या इसमें से में निकाल हूं कि शाहिद में अपना कि थार्षित करने जाना तो वो आपको मुझी डिप्रेस कर देते हैं अग्जक्ली ऐसा ही हमारी सिचुएशन सुसाइटी की सिचुएशन में है इसमें दो two reasons है कि शायद हम वह एजएशन हैं अपने भड़ों से दूसरी ऐह बात यह है कि शायद हम अपने मजभ से भी दूर हैं हमारे मजभ के अंदर अगर हम अपने लाइफ का कोई अचेवमे अगर आपका उसके अंदर फेलियर भी आ रहा है, बहुत सरी लाइफ में चीजें फेलियर की तरफ जाती हैं, लेकिन उसके लिए पॉजिटिव रहना होता है, और आप सिर्फ माइंड में ये रख लें इस बात को, कि जब सारे रास्ते बंद हो जाएं, तो अल्ला ताला ने क कि आपके लिए मेरे दर्वाजे खुले हैं, और आपने मुझसे अमीद का दामन नहीं छोड़ना, इसके करीब चले जाएं, तो ये हमारे बहुत सरी चीजें सुसाइटी के लिए बहतर हो जाती हैं, और दूसरा इसके लावा, हमारे मजभ में ये भी फर्माया है, अल्ला नेगिटिव तो हमें पॉजिटिव रहना चाहिए और अगले का जो है माइंड सेट उसमें भी आप बहतरी की तरफ रखें सोच, अगर वो मैं आपके ऑफिस में आता हूँ, फार एक्जेंपल मैं चोटी सी एक्जेंपल देता हूँ, तो मुझे आप टाइम पे मेरी स्पे तो यह हमें अपने अंदर आपने अंदर आपने लानी है, दूसरों के एंगल को भी पॉजिटिव लेना है, हम इस पे आप कीसे एक्जांपल लेंगा, हम तो कहें कि इसने जान की नहीं बलाई है, मुझे डिग्रेट करना चाहिए, बद्गुमानी आगए यहां पे मानिया लेकि आप सिर्फ डिस्ट्रॉय कर सकते हैं अपने आपको यहां अपने इर्दगिद लोगों को, सुसाइटी खराब हो जाती है, अच्छे लोगों के साथ बैटें और अगर नेगिटिव तॉट्स आ रही हैं, नहीं कंट्रोल कर पारें, पहले फिगर आउट कर ले हैं पॉजिटिविटी अगर हमें को हमारी वचारा कोई असलाव भी करना चाहरा है उसको फॉरण से गहेंगे तुम्हें कुछ नी पता है, हम जिस पेसे खुजर हैं तुम्हें नी पता है, यह जो मामला ना यह भी आदी जो कह ले न उसकी परशाणीव हैं, अपकी बीग होना is very important, आपकी किताबें हमारे बड़े राइटर्स ऐसे हैं जिन्हों ने मोटिवेशनल राइटिंग भी किये, श्वाक है, मर्द हैं, बानो कुछ यह हैं, उनकी अगर आप किताब में पढ़ लें और आप शेयर करें अच्छी चीज़ें दूसरों से, you will be a positive thinker, आपके इर्दगेद वो positivity आजाएगी, लोग आपके साथ बैठना पसंद करेंगे, और coming back to the point कि negativity आती कहां से है, जिससे building है ना, बनती है, construction होती, phases होते हैं, एक बच्चे की life में भी वो पच्चा negativity लेके पैदा नहीं होता, हम इंडग करते हैं, हम इंडग करते हैं, अगर mother को आप इसी, वो ही बात है ना, मुझे अच्छी माएंद हो, मैं आपको अच्छी कौम दूँगा, मा के ओपर आके बात, उसको positive होना बहुत जरूरी है, उसके ओपर से pressures, चले हैं भी अगर, तो मैं मानती हूँ के मेरी माँ से request है के please, अपने अंदर का anger, अपने अंदर की frustrations, अप अपने बच्छे के सामने मत discuss करें, वो पूरी की पूरी building बनने से पहले ही collapse कर जाएगी, एक बच्छा जो 25 साल एक महाल में रहा है, जिसमें जैसे एक रास्ता बन जाता है, पक डंडी बार बार आप उसके चलने, चलने से हमारे बन जाती है, एक रास्ता, वो बच्छा एक नेगतिव थाट लेके जो 25 साल तक चला है वो आगे पॉज़िटिव थिंकर नहीं दन कर दो कर का, आप लोग भी करेंगे कि हमाये होती है घर का भी गुष्ट्छे का बच्छों के सामने करेंगें जिसका काम ही नहीं तो ऑने करना जाते हैं यह एक बच्छे एक बच्छे और हमारे जो सोसाइटी के अंदर ये जो इस्यूस हैं हम बिलकुल इनका ध्यान ही रखते हैं जिसकी वज़ा से जो हमारी आने वाली नसल है वह उस खराबी की तरफ जा रही है और सेकेंडली बच्चे को अगर हम अपनी एजुकेशन के हवाले से बात करें तो हर बच्चा सम तो हमारी एस्पैक्टेशन रखना जरूरी है और अगर वह बच्चा रिजल्ट्स लेके नहीं आता तो इंस्टेड अफ डैट कि यह है नलाएक यह पढ़ता ही नहीं था इसने आगे भढ़ना ही नहीं नहीं तो वह अपने आप उसी के ढाल लेगा उसी सिस्टम के अंदर तो इसके फेलियर सिर्ज को देखें यह वाज़ी नहीं अगरे ऑट प्रो क्यों है उसके स्कुल में शूं है इसके फोके तूटर में शूं है नहीं यह मैंड सेटको हमने चेंज करना है तो फॉसिटिव थिंकिंग आप बच्चे के साथ जब डिसकेस करेंगे इंस्ट दॉ कर दें और उसको उसके ऊपर यह हम डेक्लेरेशन दे दें कि यू अना नॉंसेंस यू अनलाइक यू कांट दू एनिधिंग तैंक यू बेर में जॉक्टर सामरा बहुत शुक्रे मुहमद यूट साब आप दोनों का बहुत है जना अभी का मैसेज यह कि पॉजिटिव रहने म आप एक हेल्दी लाइफ को जारेंगे अभी हम ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजर होंगे और भी मेमाने में जोइंग करेंगे आप देखते रहें जावल हो